तो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं Fantasy, Sports, Spy, YouTube चैनल और मैं हूँ गौरव आज हम जो चैनल में तर्किश लीग का एक मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा डैनिल लिस्पोर वर्सिस गेजियान टैप के वीच इस मुकाबले का करते हैं डिटेल अनलिसेस दोस्तो ये मैच काफी लोगों को मतलब ये दुनू टीम्स के बारे में नॉलेज नहीं होगी क्योंकि ये तर्किश जो लीग है उसकी लोवर लेवल की टीम से लेवल टू से प्रमोसन कर गया आई है और तर्किश लीग जो है वो हमारे इंडिया में जलते हैं इस मैच का करते हैं डिटेल एनलिसिस तो दोस्तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डैनिज लिस्पोर और गेजियान टेप के बीच जो ये मैच खिला जागा है डैनिज लिस्पोर के होम ग्राउंड में आज रात 11.30 पे खिला जागा यानि अभी जब से मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उसके एक गंटे बाद लगभर लाइन अप आ जाएगी तो ये तर्किस लीग का टेबल है अब तर्किस लीग में फिलाल दोस्तों जो टीम सोती है वो होती है 18 और ये दोनु टीम अभी मिड टेबल में है यहाँ पे देखेंगे आप गजियान टेब की जो टीम है 10th position में टर्किस लीग में 35.10 के 41 गोल इन्हों ने स्कोर किये जो कि एक अच्छे गोल इन्हों ने काफी स्कोर किये लेकिन इन्होंने गोल कंसीट में आप देखेंगे तो 46 गोल कंसीट कर दिये तो इससे आप उमीद लगा सकते है कि जो इनका डिफेंस है वो थोड़ा वीक है compare to डैनिल लिस्पोर जो यहाँ पे 12th position में इन्होंने गोल कम मारे हैं दोस्तो 29 गोली मारे है लेकिन इन्होंने कम गोल भी कंसीट किया है सिर्फ 42 ही कंसीट किया है गेजियान टेफ के comparison में तो जोनू टीम्स ने अभी तक कुछ ज़्यादा खास परफ़मेंस टर्किस लीग में नहीं किया है तो अब हम यहाँ पे recent कुछ मैचेस के रिजल्ट देखते है पहले डैनिली स्पोर के एक जीरो से सिवा स्पोर से आरते है यह कोरोना ब्रेक के वापसी के बाद के मैचेस है उसके बाद यह पांच एक से बैसिक तास एक बहुत बड़ा कलब उन से आर गे थे फिर इन्होंने दो-दो ड्रो रिजल्ट से खेला था यानि कि लास्ट तीन मैचेस में आप देखेंगे तो डैनिली स्पोर टीम दो हारी है और एक मैच ड्रो के रहा है यानि कि एक भी उनकी जीत नहीं है और recent form देखेंगे तो हम डैनिली स्पोर की ज़्यादा अच्छी नहीं चल दी है अब हम बात करते हैं गजियान टैप की recent form की तो गजियान टैप ने कोरूना ब्रेक के बाद से तीन मैचेस जो खेले है उसमें एक एक ड्रो खेला है उसके बाद तीन तीन ड्रो ग्यला ट्रास से जैसी बड़ी टीम के अगेंस तीन गोल मारना बहुत बड़ी बात है तीन तीन जो ड्रो खेला है उसके बाद फिर से जो अपना आखरी मैच खेला था वो भी एक एंटल स्पोर के अगेंस्ट ड्रो ही खेला था यानि कि गजियान टैब ने कुरोना ब्रेक से वापसी के बाद तीन ड्रो खेले है इसमें ना तो जीते ना हार है लेकिन तीनों मैच में इनकी एक चीट कॉमन है इन्होंने एक एक गोल स्कोर किया है तो गजियान टैब की भी फॉर्म रिसेंट फॉर्म ज्यादा खाते है लेकिन डैनिल लिस्पोर के कंपेरिजन में इनकी फॉर्म अच्छी है अब हम देखते हैं इन डोनों टीमों के भी जो हेड टो हेड मैच खेला गया था इस सेजन में से बहले वो डैनिल लिस्पोर ने गजियान टैब को दो एक से अरा के जीता था अब दोस्तों आप हमारे टेलीगराम चैनल से नहीं जूड़े तो जरूर जूड़े अट दर रेट फेंटसी स्पोर्स इसपाई आप सर्च मारेंगे तो आपको हमारा टेलीगराम चैनल मिलेगा लगबग 1057 सब्सक्राइबर या 1060 सब्सक्राइबर के लगबग आपको वहाँ मिलने वाले है जरूर जूड़े नहीं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जागा आप वहाँ भी जूड़ सकते हैं इसके बाद जो एक चाटन एटलेटिक मिल वॉल का मैच है चेंपियनसिप का उसकी भी GLSL टीम आईगी और एटलेटिक और मैडरेट का जो मैच है लेट नाइट उसकी फाइनल एसल टीम यहीं टेलीगराम चैनल में पोस्ट होगी लगबग सारे मैचिस हम कवर करते हैं अब दोस्तो प्रविवल लाइन अप देखते हैं आज हम और दिनों के जैसा कंपेरिजन नहीं करेंगे एनलीसिस नहीं करेंगे आज थोड़ाला करेंगे क्योंकि यह दोनु टीम के प्लेयर के बारे में बहुत कम बंदू को पता है इसलिए मैंने यहाँ पर डिरेक्टी सम कर सकते हैं अब दोस्तो जो डैनि लिस्पोर की टीम है यह 4-4-2 की फॉर्मिशन से खेलती है यह इसे कहिए आप 4-3-3 भी कह सकते हैं क्योंकि 3 फॉर्वर्ट खेलते हैं तो 4-3-3 की यह फॉर्मिशन से डैनि लिस्पोर की टीम खेलती है अब इन में जो 4 इनके डिफेंडर अब यहां पर यावरु और बडीच travelled फूल बैक पोजिसन में यलमाज और यमलू खेलते हैंçu सेंट्र बैक पोजिसन में अब यहां पर एंबांबा मुराविस की सिर्टि क्हलते हैं धश्चेंट्रलं मिटफिल्ड में और यहां पर 3 इनके फॉरवर्ट केक est साथ को स्टूपिनान और रोड लेगा अब मैं इनके आपको असिष्ट या गोली स्कोरिंग स्टेट दिखा के प्लेयर्स के बारे में बताता हूँ तो यावरू जो इनके राइड बैक हैं दोस्तों इनके इस सीजन अभी तक तीन असिष्ट है तो इनका असिष्ट पोटेंशियल काफी अच्छा है उसके बाद यालमा जो एक एवरेज प्लेयर है ज्यादा इस्टेट निया हाँ ये पासिस जरूर बनाएंगे लेकिन यामलू जो इनके दूसरे सेंटर बैक है उनके तीन गोल है तो अगर आपको में प्लेयर है इनके पैनाल्टी टेकर भी है तो ये आपको याद रख रहा है इनके चार गोल है जिसमें तीन गोल लगबग पैनाल्टी में और एक असिष्ट भी है अगर ये कुछ भी नहीं करते है तो दोस्तों अगर match में penalty होती है तो यही player लेगा तो यह player भी एक must pick साबित हो सकते हैं SRT जो इनके attacking infielder है इनके 5 assist है तो यह player भी काफी assist कर सकते हैं अब इनके जो 3 forward है उसमें साको खेलेंगे एक wing में और दूसरे wing में खेलेंगे road डालेगा साको की बात करूँ दोस्तो दो गोल और एक assist के नाम लेकिन एक खास बात मैं आपको बताता हूँ जो साको हैं दोस्तो इनके जो दो गोल इस सी जना है वो गजान टेब टीम के अगेंस्ट ही आये हैं मैं थोड़ा एज श्टूपिनान को दूँगा क्योंकि दोस्तो श्टूपिनान का मैंने गेम पर्सनली देखा है पहले यह काफी बड़े कलब्स के लिए खेल चुके है तो यहां पर यह प्लेयर अच्छे goal scoring ability दिखा सकता है लेकिन यहां पर रोडा लेगा भी दोस्तो एक असिष्टी भी है इनका 6 goal के साथ यह भी एक बहुत बड़ी अपिक साबित हो सकते हैं तो अब इनके stat देखने के बाद कुछ main players जो हमें पता लगए वो है श्टूपिनान, रोडा लेगा, मुरविस्की जो इनके penalty टेकर भी है और सर्टी इसके लावाद defense में मैं एक नाम देखना बूलगे है वो है यह उमलू का नाम तो यह कुछ 5 प्लेयर इनके most important player है अब यहाँ पर हम देखते हैं दूसरी team जो होने वाली है गेजल स्टॉप की team अब दोस्तों इनका थोड़ा नाम प्रोनाउंस करना थोड़ा tough है क्योंकि basically इनके match किसी ने भी नहीं देखे ह है अभी इनके जब research कर रहा थो तो highlights देख रहा थो तो उसमें मुझे दोनुटीम के कुछ main main players के बारे में पता लगा और कुछ players हैसे है जो मैंने पहले प्रीमियल लीग या और बड़े clubs के लिए खेल चुका है वहाँ देखा है तो यहाँ पर आप देखते है गेजियन टै अब दोस्तों जो जिलो बोजी है डिजलो बोजी यह चेल्सी के लिए खेल चुके है पहले मुझे याद है तो यह एवरेज प्लेयर थे लेकिन अब यहाँ गजयान टैप में आप देखेंगे तो यह गोल स्कुरर बन चुक है डिफेंडर है कॉनर्स में काफी गोल यह करत है पूरे सीजन अब इनके जो दो फुल बैक्स खेलते हैं उसमें सेलान जिनका एक गोल और तीन असिष्ट है तो सेलान राइड विंग बैक पोजीशन में खेलेंगे या राइड बैक में तो यह भी बहुत इंपर्टेंट प्लेयर हुए और मोराइस जो लेफ्ट बैक पो है तोसामी जिनके 6 गोल और 4 असिष्ट है तो यह प्लेयर भी एक बहुत बढ़िया चोईस हो सकता है इवन हमें केप्टन वाइस केप्टन सी की भी ऑफ़र चोईस हो सकता है तोसामी लेकिन एक बहुत बड़े प्लेयर के बारे में बताऊंगा वो है मैक्जीम एलेक्स मैक आए तोसामी पैनाल्टी लेकिन आप जब से मैक्जीम और क्लियर ली इस टिम का सकेंड बैस्ट या बेस्ट प्लेयर मैंक्सीम नहें तो यह आपको याद रखना है अब जो फरवण खिलिगे और कयोड़ों अब दोस्तों ओजेर के तो तीन गॉल और एक एसिस्ट है ठीक ठाग स्टैट है लेकिन कायोडे इनके मेन प्लियर है मैक्जीम के साथ कायोडे के आप देखेंगे 10 गॉल और 6 असिस्ट क्लियरली हमारे केप्टनसी की भी चॉइस हो सकते हैं और 7 में जब मैक्जीम निया थे उनसे पहले ये पैनल्टी ले रहे थे तो अभी मैं शेयर नहीं पैनल्टी हुई तो मैक्जीम या कोयोडे मैसे ही कोई एक लेने वाला है तो यह मैंने आपको दोनुटीम के प्लेयर के बारे में बता दिया अब यह देखें मेन प्लेयर कुछ डिजोबी जो इनके सेंटर बैक है दिलो बोजी नाम है एक्चुली और मैक्जीम कायोडे और टूमासी तो यह इनका कुछ अनलिस निकला है दोनुटीम का जो अभी त बारे में ज्यादा कोई इतनी ही नौलेज निकल पाई है अब यहां पर प्रीडिक्सन की बात करूं दोस्तों पॉइंट टेबल देखके क्लियरली प्रीडिक्ट करना मुस्किल है रीसेंट फॉर्म देखके भी मैं प्रीडिक्ट नहीं कर पार हो तो मैं यहां पे सेव जार में अगर नहीं बनाने आती टीम तो आप मेरे टेलिग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जहां इस मैच की आठ गरांड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलने वाली है लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर यूड़िये नहीं तो आप अपको मेरा टेलिग्राम चैनल मिल जाएगा लगभाग 1K से ज्यादा सस्क्राइबर वाला तो अभी फिलाल मैं कोई डेमो टीम नहीं दिखा रहूँ सीधे अब मैं लाइन अब आने के बाद यहाँ पे टेलिग्राम में ही जी एल एसल टीम पोस्ट करूँगा तो जरूर यूड़िये टेलिग्राम चैनल के साथ लिंक डिस्क्रिप्शन में तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ जैन जै भारत